गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम class 8th की SOCIAL SCIENCE की worksheet 9 को डिस्कस करेंगे। बेटा ये आपके सामाजिक और राजनीतिक जीवन के चैप्टर 1 भारतीय संविधान से ली गई है और इस वर्कशीट में हम भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण पार्ट 2 को डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। संसदीय शासन पद्धति। भारत का संविधान अपने सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है। संविधान सभा के सदस्यों को ऐसा महसूस हुआ कि स्वतंत्रता संघर्ष ने भारतीय जनता को वयस्क मताधिकार का प्रयोग करने योग्य बना दिया है। उन्हें विश्वास था कि इससे लोकतांत्रिक सोच और तौर तरीकों को प्रोत्साहन मिलेगा, साथ ही जाति, धर्म, लिंग आदि के फर्क पर आधारित असमानता की बेड़ियों को भी तोड़ा जा सकता है। तो बच्चों, भारत का जो संविधान है वो अपने सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है। जो भी 18 साल या उससे अधिक उम्र के नागरिक हैं वो सभी वोट डाल सकते हैं। जो संविधान सभा के सदस्य थे उनको लगा कि जो स्वतंत्रता संघर्ष जब हुआ था तो उसमें सभी लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और एक साथ मिलकर स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया। तो उनको उससे लगा कि जो भारतीय जनता है उनको वयस्क मताधिकार वो प्रयोग करने के योग्य बन गए हैं और उन्हें विश्वास हुआ कि जो भी अगर हम उन सब व्यक्तियों को वयस्क मताधिकार दे दिया जाएगा कि सभी को वोट डालने का अधिकार दिया जाएगा तो इससे लोकतांत्रिक सोच विकसित होगी और साथ ही जो भी असमानता है जाति, धर्म, लिंग आदि के आधार पर वो सब खत्म हो जाएगी। क्योंकि जब सभी को एक जैसा अधिकार मिलेगा, सभी व्यक्ति अपना वोट डाल सकेंगे, एक समान वोट का अधिकार होगा, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, जाति का हो, लिंग का हो और अमीर है गरीब है, तो वो सभी के वोट का मूल्य एक ही होगा। इस तरह से लोग जो हैं अपनी शासन व्यवस्था में हिस्सेदारी लेंगे और इस तरह से जो ये असमानता है वो भी खत्म हो जाएगी। तो सार्वभौमिक मताधिकार का मतलब है अपने प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होना और प्रतिनिधि जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। इस तरह संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति बन जाती है। तो बेटा जो संसदीय शासन पद्धति है उसमें क्या होता है, जो देश के लोग होते हैं अपने प्रतिनिधियों का सीधा चुनाव करते हैं, खुद चुनाव करते हैं, उनकी सीधी भूमिका होती है और जो चुन के आते हैं प्रतिनिधि वो जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। अगर जनता उनके काम से खुश नहीं है तो उनको जवाब देना पड़ता है जनता को। इस तरह से जो संसदीय शासन पद्धति यानी कि अपने प्रतिनिधियों को चुनना, वो जनता के शासन पद्धति बन जाती है। कैसे? क्योंकि जनता ही अपने प्रतिनिधियों को चुनती है और वो जनता के लिए ही शासन करते हैं।
अब बात करते हैं बच्चों शक्तियों के बंटवारे की। शक्तियों का बंटवारा संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका जो होती है उसमें बच्चों जनता के द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं जो जनता द्वारा चुने जाते हैं और वो उनका काम क्या होता है, कानून का निर्माण करना, ये कानून बनाते हैं। दूसरा है बेट, बेटा कार्यपालिका, इसमें ऐसे लोग होते हैं जो कानून को लागू करते हैं और शासन चलाने का काम देखते हैं। जैसे हमारे मंत्री हो गए, प्रधानमंत्री हो गए, ये सब कार्यपालिका में आते हैं, आईएएस ऑफिसर, आईपीएस हो गए, तो ये कानूनों को लागू करते हैं और शासन चलाने का काम इनका होता है। तीसरा है हमारा बच्चों न्यायपालिका, इसका काम होता है ये न्याय करने वाली संस्था को हम न्यायपालिका कहते हैं। जो हमारे कोर्ट होते हैं, supreme court, high court, district court, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, ये हमारे न्यायपालिका कहलाते हैं और इनका काम होता है न्याय करना और कानून की सही व्याख्या करना। राज्य की किसी भी शाखा द्वारा शक्तियों का दुरुपयोग रोकने के लिए ये प्रावधान किया गया है। जो शक्तियों का बंटवारा किया गया है बच्चों, वो इसीलिए किया गया है कि कोई भी व्यक्ति, राज्य की कोई भी शाखा जो है वो अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल ना करे, इसलिए सभी अंगों की जो शक्तियाँ हैं वे एक दूसरे से अलग हैं, उनके काम अलग-अलग हैं, उनके जो भाग हैं काम करने के वो एरियाज़ अलग हैं और शक्तियों का बंटवारा इस प्रकार से किया गया है कि प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है कि अगर एक अंग काम ठीक से नहीं करा तो दूसरा अंग का उस पर अंकुश होता है। यानी कि जैसे अगर हम विधायिका की बात करें तो उसमें जो कानून का निर्माण किया जाता है, लेकिन कार्यपालिका क्या करती है, कानून को लागू करती है और शासन चलाने का काम देखती है। अगर कानून का जो निर्माण है वो सही नहीं हुआ है, अगर सही कानून नहीं बना तो कार्यपालिका उसको लागू नहीं करेगी। तो इस तरह से एक दूसरे अंग पर ये अंकुश रखते हैं आपस में और इस तरह से तीनों अंग जो है इनमें सत्ता का संतुलन बना रहता है। अब यहाँ पर हमें एक क्रियाकलाप दिया गया है, इस क्रियाकलाप को कर लेते हैं बच्चों। फर्स्ट पॉइंट है हमारा, भारत में वोट करने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी है। तो न्यूनतम उम्र हमने अभी पढ़ा भी था वर्कशीट के स्टार्टिंग में, 18 साल न्यूनतम उम्र है वोट डालने के लिए। जनता द्वारा चुने जाते हैं, कौन चुना जाता बच्चों, प्रतिनिधि चुने जाते हैं। आज़ादी के लिए संघर्ष, कौन सा संघर्ष था, स्वतंत्रता संघर्ष किया गया था। कानून बनाने वाली संस्था कौन सी होती है, विधायिका, कानून बनाना इसका काम होता है। कानून को लागू करने वाली संस्था कौन सी होती है, कार्यपालिका कानून को लागू करती है। और कानून की सही व्याख्या और न्याय करने वाली संस्था न्यायपालिका। I hope बच्चों आपको ये सब क्लियर होगा। अब हम इस वर्कशीट के क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस कर लेते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, सार्वभौमिक मताधिकार से आप क्या समझते हैं?
इसका आंसर है, देश के हर व्यक्ति को बिना किसी भेदभाव के एक समान वोट डालने का अधिकार होना तथा अपने प्रतिनिधियों को चुनना सार्वभौमिक मताधिकार कहलाता है। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, संसदीय शासन पद्धति के जनता के शासन की पद्धति है कैसे? इसका आंसर है बच्चों, संसदीय शासन पद्धति में अपने प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होती है और प्रतिनिधि जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। इस प्रकार संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति बन जाती है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, राज्य के मुख्य अंग कौन से हैं, इनका क्या महत्व है? थर्ड क्वेश्चन का आंसर है हमारा बच्चों, संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग हैं और उनके निम्न महत्व है। पहला अंग है हमारा विधायिका, जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं जो कानून का निर्माण करते हैं। दूसरा अंग है कार्यपालिका, कार्यपालिका में ऐसे लोग होते हैं जो कानून को लागू करने और शासन चलाने का काम देखते हैं। तीसरा अंग है हमारा न्यायपालिका, न्याय करने वाली संस्था को न्यायपालिका कहा जाता है और इसका कार्य कानून की सही व्याख्या करना है। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, शक्ति का बंटवारा को स्पष्ट कीजिए। इसका आंसर है बच्चों, राज्य द्वारा किसी भी शाखा या व्यक्ति द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए शक्तियों का बंटवारा विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में किया गया है। इन सभी अंगों की शक्तियां अलग हैं, प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है। अब यहाँ पर हमें कोविड से संबंधित एक संदेश दिया गया है, दो गज अथवा छः फीट की शारीरिक दूरी का पालन करें। तो बच्चों, हमें कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए आपस में दो गज और छः फुट की शारीरिक दूरी का पालन करना चाहिए। इतनी दूरी हमें अपने बीच रखनी चाहिए। अगर हम बाहर जा रहे हैं या हमारे घर में भी कोई आ रहा है तो इस दूरी का पालन हमें करना है ताकि हम कोरोना वायरस से बच सकें। यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी। अगर आपको वर्कशीट समझ में आई है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। बाय बाय बच्चों, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।